तो बच्चों आज हम कराने वाले हैं chapter number 2 chemical changes and reactions, और ये काफ़ी अच्छा और काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है बच्चों। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम इस चैप्टर को देखें तो ये है chemical changes and reactions. तो सबसे पहली बात अगर मैं इस चैप्टर को देखता हूँ तो सबसे पहली बात मेरे मुंह से निकलती है कि भाई केमिकल रिएक्शन होती क्या है। तो चलो देखते हैं chemical reaction. अब ये chemical reaction क्या है, ठीक है। अब इस chemical reaction को देखते हैं तो लिखिए बच्चों, chemical reaction is a chemical change, chemical reaction is a chemical change, chemical change in which, in which matter changes into a new substance. ठीक है। अब बच्चों ये क्या है, अब देखिए chemical reaction क्या है। It is a chemical change in which matter changes into a new substance, और we can say new substances और, और सब्सटेंसेस। इसका मतलब क्या है कि एक chemical change होता है जो कि क्या करता है, it is a chemical change in which matter changes into new substance. कोई भी एक मैटर न्यू सब्सटेंस में चेंज हो जाता है, है ना। तो इसकी एक और डेफिनेशन देखते हैं और फिर इसको अच्छे से समझेंगे। तो इसकी एक और डेफिनेशन हम देख लेते हैं। तो इसकी एक और डेफिनेशन देखते हैं अगर हम, तो हम बोल सकते हैं कि द सब्सटेंस और substances taking part in reactions, है ना। तो मैं इसको एक और सब, एक और इसकी डेफिनेशन लिखता हूँ, द सब्सटेंस और substances taking part in reaction called reactants. जो रिएक्शन में टेक पार्ट करते हैं वो क्या होते हैं, रिएक्टेंट्स होते हैं, and transform into one और मोर न्यू सब्सटेंसेस, सब्सटेंसेस called product. तो दोनों में से आप कोई भी डेफिनेशन लिख सकते हो केमिकल रिएक्शन की। अब केमिकल रिएक्शन मैं जैसे आपको बताता हूँ कि जैसे कि मैं एक काम करता हूँ, ये मैं लेट सपोज ए ले लिया, ठीक है, ये एक रिएक्टेंट है, प्लस बी ले लिया, ये भी एक रिएक्टेंट है, जो केमिकल इक्वेशन में टेक पार्ट लेते हैं, जो भाग लेते हैं केमिकल इक्वेशन में। जैसे ए ये है, बी ये है, ये क्या है, रिएक्टेंट है, ठीक है, रिएक्टेंट है। ये जो, अ, केमिकल इक्वेशन में भाग लेते हैं या फिर जो पार्टिसिपेट करते हैं वो क्या होते हैं, रिएक्टेंट्स होते हैं। और जब ये केमिकल रिएक्शन, अ, कंबाइन हो जाती है तो ये जो हमें मिलता है, जैसे कि मुझे ए प्लस बी किया तो मुझे क्या मिल गया, ए बी। तो ये जो मुझे मिला, जो प्रोडक्ट मुझे मिला, इसको क्या बोलते हैं बच्चों, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ये रिएक्टेंट, ये रि-, अब ये क्या है, ये है हमारा रिएक्टेंट और ये क्या है हमारा प्रोडक्ट, और जो हमें मिला ये क्या है, प्रोडक्ट, ठीक है। तो इससे आपकी डेफिनेशन रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की भी हम अभी बताते हैं। तो चलो रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट हम बताते हैं इसके बाद। अब हम रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की डेफिनेशन देखते हैं। तो देखो रिएक्टेंट क्या होता है, आपको मैंने बताया था अभी इसे। तो रिएक्टेंट क्या होता है, जो कि, अ, जो कि भाग लेता है, जो कि टेक पार्ट करता है केमिकल रिएक्शन में, है ना, which take parts in chemical reaction आप बोल सकते हो। और क्या बोल सकते हो, which take part in chemical reaction, ये पहला है, ठीक है। और हम इसको ये भी बोल सकते हैं कि substance, a substance, a substance that is present at the start of a chemical reaction, है ना। ये आप बोल सकते हो कि जो सब्सटेंस केमिकल रिएक्शन के स्टार्ट पे प्रेजेंट होता है तो वो क्या होता है मेरा रिएक्टेंट। तो जैसे कि एग्जांपल अगर मैं लेता हूँ कि A plus B gives A B, तो ये जो ए और बी है ना, ये मेरे रिएक्टेंट्स हैं, ठीक है। तो ये मेरे क्या हो गए, रिएक्टेंट्स हो गए। अच्छा, प्रोडक्ट की डेफिनेशन देख लेते हैं। तो प्रोडक्ट क्या होता है, a product, a product is a substance, is a substance that is present at the end of a chemical reaction, ठीक है। तो प्रोडक्ट क्या होता है? A product is a product is a substance that is present at the end of a chemical reaction. तो ये हमारा क्या होता है बच्चों? प्रोडक्ट होता है। तो इसका एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ, A plus B gives A B, और ये जो ए बी है ये end of the chemical reaction है, तो ये क्या है, मेरा प्रोडक्ट हो जाएगा, है ना। तो काफ़ी ईजी हो गया ये। चलो नेक्स्ट टॉपिक करते हैं। तो बच्चों ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि chemical reaction happen in our daily life. तो हमारे डेली लाइफ में कौन-कौन सी chemical reactions होती हैं, देखो सबसे पहले क्या, हमने जो खाना खाया, ठीक है, वो पेट में गया, आहा मज़ा आ गया, और वो पेट में जाके क्या हुआ, चक्की चली, पिसा, तो वहाँ पे क्या हुआ, chemical reaction. हमारे पेट में क्या होता है, एसिड होता है, है ना, तो वो उस पर घुला और कुछ ना कुछ chemical reaction हुआ होगा। तो देखो सबसे इंपॉर्टेंट है ये chemical reaction happen in our daily life, ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में बहुत बार, है ना। तो कौन-कौन सी chemical reaction है जो डेली लाइफ में होती है? पहला क्या है, digestion of food, digestion of food, ठीक है। दूसरा क्या है, ऐसे तो बहुत अनगिनत होंगी पर मैं कुछ कुछ, अ, चुनिंदा बता रहा हूँ आपको ताकि आपको आइडिया हो जाए ना। दूसरा क्या होता है, रेस्पिरेशन, है ना, जो आप सांस ले रहे हो उसमें भी ब्रेक डाउन ऑफ ऑक्सीजन होता है ना, रेस्पिरेशन। तीसरा क्या, आ, मम्मी ने देखा होगा आप दही जमाती है घर में, है ना, तो दूध, अ, दूध से दही जम जाती है, तो क्या फॉर्मेशन ऑफ कर्ड, तो जो फॉर्मेशन ऑफ कर्ड होता है, दही जमती है, वो क्या कैसे होता है, वो उसमें भी chemical reactions तो होती हैं। तो formation of, formation of curd, दही, है ना। और कुछ और ले लेते हैं, जैसे कि रस्टिंग ऑफ आयरन बहुत इंपॉर्टेंट है। रस्टिंग ऑफ आयरन मतलब, अ, जंग लगना, है ना, ए, किसी भी लोहे में जंग लगना, वो भी chemical reaction के, ए, वो भी chemical reaction से ही होता है। जैसे कि, अ, जंग लगने के लिए क्या चाहिए भाई, अ, पानी चाहिए पहली बात तो, है ना, पानी चाहिए, दूसरा ऑक्सीजन चाहिए, दोनों ही प्रेजेंट होते हैं, रस्टिंग हो जाती है, बड़ा स्लो प्रोसेस होता है ना। तो देखो ये कुछ चीज़ें थी chemical reaction happen in our daily life. तो ये इसके बाद हम करते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा। तो बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक है chemical reactions characteristics and indications. अच्छा बच्चों, जब भी दो, दो रिएक्टेंट्स कंबाइन होते हैं, दो रिएक्टेंट जब कंबाइन होते हैं तो क्या-क्या चेंजेस आते हैं, क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं उसकी, तो देखते हैं। सबसे पहले चेंज इन कलर, ठीक है, सबसे पहले होता है चेंज इन कलर, कि भाई अगर कोई एक रिएक्टेंट है दूसरा रिएक्टेंट है कंबाइन हुआ तो चेंज हो सकता है कलर में। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, हम एग्जांपल ले लेते हैं, है ना, एग्जांपल लेते हैं। तो मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, two C U N O three whole twice copper nitrate gives two C U, C U, two C U O plus four N O two plus O two. अच्छा बच्चों, मैं आपको बता दूं कि भाई कॉपर सेकंड नाइट्रेट का कलर होता है ब्लू, ठीक है, और जब ये ब्रेक डाउन होगा, टूटेगा, तो भाई कॉपर ऑक्साइड मिला मुझे, और कॉपर ऑक्साइड इस केस में होगा ब्लैक, ठीक है। तो देखिए क्या हो रहा है, जब भी chemical reaction होती है, ब्रेक डाउन होता है, या जुड़ती हैं या टूटती हैं, तो क्या होता है, चेंज इन कलर होता है। तो ये मेरा पहला एग्जाम्पल था, और ये क्या था हमारे केमिकल रिएक्शन कैरेक्टरिस्टिक्स का पहला पॉइंट, चेंज इन कलर। तो अब हम करते हैं सेकंड पॉइंट, और सेकंड पॉइंट क्या है बच्चों, इवोल्यूशन ऑफ गैस। सेकंड क्या है, इवोल्यूशन ऑफ गैस। मतलब क्या है इसका, इसका मतलब ये कि जब मैं कोई भी केमिकल रिएक्शन, अ, जब कोई भी केमिकल दो रिएक्टेंट मिलते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कुछ ना कुछ गैस तो निकलती ही होगी, है ना, या कुछ गैस बन जाती है। तो देखो अगर मैं, अगर मैं जिंक का हाइड्रोक्लोरिक एसिड से क्या कराऊं, रिएक्शन कराऊं, H two S O four से रिएक्शन कराऊं, तो क्या होगा, तो यहाँ पे बनेगा Z N S O four plus H two, और एच टू गैस जो होगी वो लिबरेट हो जाएगी, बाहर को निकल जाएगी। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, इवोल्यूशन ऑफ गैस हो रहा है, है ना। तो देखो कितना इजी सेकंड, सेकंड कैरेक्टरिस्टिक भी हमने देख लिया, इवोल्यूशन ऑफ गैस। अब हम थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स का देखते हैं बच्चों। थर्ड केस है फॉर्मेशन ऑफ प्रिसिपिटेट, है ना। तो प्रिसिपिटेट क्या होता है मैं बताता हूँ। अगर मैं लेड नाइट्रेट का रिएक्शन करा दूँ NaCl से, तो मुझे मिलेगा two N A N O three plus P B C L two. और ये जो P B C L two है ना, ये जो हमारा लेड क्लोराइड है ना, ये क्या है, प्रिसिपिटेट। अब प्रिसिपिटेट क्या होता है बच्चों, बहुत ही सिंपल है। जैसे कि, अ, एक सिंपल सी अगर मैं बात करूँ, प्रिसिपिटेट होता है रेसिड्यू, लास्ट में बच जाता है ना। जैसे कि मम्मी ने चाय बनाई और मम्मी ने चाय बनाई और चाय बना के हमें चाय दे दी, और लास्ट में क्या बच गया, चाय की पत्ती बच गई, वो काली काली सी नहीं होती, वो प्रिसिपिटेट बच जाता है। मतलब कोई भी chemical reaction अगर मैं कराऊं तो लास्ट में कुछ रेसिड्यू बच जाए, उसी को बोलते हैं प्रेसिपिटेट। तो थर्ड कैरेक्टरिस्टिक क्या है, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। तो अब हम फोर्थ करते हैं।
तो बच्चों जो फोर्थ, आ, मेरा फोर्थ जो प्रॉपर्टी है, जो फोर्थ मेरा कैरेक्टरिस्टिक है, वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसको बोलते हैं एवोल्यूशन और एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट। तो आपने पढ़ा होगा एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक, है ना, तो बच्चों यही है वो। अब देखो मैं आपको बता देता हूँ सिंपल सी बात, अगर मैं बोलूँ इवोल्यूशन ऑफ हीट एनर्जी, तो इवोल्यूशन ऑफ हीट एनर्जी को हम क्या बोला, क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक, एक्सोथर्मिक, है ना। और अगर मैं बोलूं absorption of heat, absorption of heat, absorption of heat energy, उसको क्या बोला जाता है बच्चों, एंडोथर्मिक, एंडोथर्मिक। अब बच्चों सिंपल सी बात मैं आपको बता देता हूं कि जिस पे हीट क्या होती है, जिसमें क्या होती है, हीट इन्वॉल्व होती है, ठीक है। हीट क्या होती है, इन्वॉल्व होती है, हीट एनर्जी इन्वॉल्व होती है। इवोल्यूशन मतलब इन्वॉल्व, हीट इन्वॉल्व हो रही है जिसपे, है ना, हीट बन रही है जिसपे, तो वो क्या होता है, हीट इन्वॉल्व हो रही है, वो होता है एक्सोथर्मिक। और जिसपे हीट एब्जॉर्ब हो जाती है, सारी की सारी हीट एब्जॉर्ब होगी, उसको बोलते हैं एंडोथर्मिक, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं इसके और फिर नेक्स्ट टॉपिक पे प्रोसीड करेंगे। तो इसके एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि अगर मैं नाइट्रोजन का रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ करा दूं थ्री एच टू के साथ, तो क्या होगा बच्चों, हीट, तो ये होगा two N H three plus कुछ हीट क्या होगी, रिलीज हो जाएगी। यहाँ से कुछ हीट क्या होगी, रिलीज हो जाएगी। मतलब जब हीट रिलीज होती है तो क्या होता है, एक्सोथर्मिक। जब हीट रिलीज होती है, क्या होती है, हीट रिलीज होती है, तो क्या होता है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है वो। और जब हीट एब्जॉर्ब होगी तो एंडोथर्मिक हो जाएगा। जैसे कि N two plus O two, तो ये हो जाएगा टू एन ओ, और यहाँ से हीट क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है। अगर हीट एब्जॉर्ब होती है तो नेगेटिव, यहाँ पे कुछ हीट, ये जो ट्राइंगल मैं बना रहा हूँ ये हीट का साइन है, ठीक है, तो ये हो जाएगा एंडोथर्मिक, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो रही है, हीट, हीट क्या हो रही है यहाँ पर, एब्जॉर्ब हो रही है, है ना, हीट एब्जॉर्ब। तो इसको क्या बोला जाता है बच्चों, एंडोथर्मिक। जहाँ पे हीट एब्जॉर्ब होती है उसको बोलते हैं एंडोथर्मिक, जहाँ पे हीट रिलीज होती है वहाँ पे बोलते हैं एक्सोथर्मिक। तो कितना इजी था। चलो अब प्रोसीड करते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे।